प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ का मनोविज्ञान विषय का आंसर की आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। बहुत सारे बच्चों ने, स्पेशली विक्की ने मुझे क्वेश्चन भेजकर इसका आंसर मांगा है, तो बहुत सारे बच्चों के रिक्वेस्ट पर और विक्की को बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने क्वेश्चन मुझे भेजा Economics+ ग्रुप पर। तो मैं आंसर की आप लोगों को बताऊंगा, आप लोग अपना स्कोर देखिए कितना आता है और कमेंट बॉक्स में बताइएगा। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अपने चैनल Economics+ पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और मनोविज्ञान के बच्चों तक यह वीडियो जरूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, किसने परिभाषित किया था? तो ये परिभाषित किया था वाटसन ने। तो यहाँ पहला का हो जाएगा दूसरा। दूसरा क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला की स्थापना कब हुई? तो ये हुआ था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, मतलब दूसरा का हो जाएगा पहला। तीसरा क्वेश्चन है, मनोविज्ञान विज्ञान है क्योंकि क्योंकि यह समाज मनोविज्ञान का अध्ययन करता है, मतलब मनोविज्ञान समाजशास्त्र का ही अंग है। तो ये तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। चौथा है, मनोविज्ञान का मुख्य क्षेत्र कौन सा है? तो इसका मुख्य क्षेत्र है सीखना, इसका हो जाएगा तीसरा। पांचवा है, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक के रूप में जाने जाते हैं, तो ये जाने जाते हैं वुंट। तो यहाँ पांचवा का हो जाएगा दूसरा। छठा है, मनोविज्ञान की किस शाखा में व्यक्ति के व्यवहार तथा अनुभूति का अध्ययन सामाजिक परिस्थिति में किया जाता है? तो यहाँ छठा का हो जाएगा आपका पहला, सामाजिक मनोविज्ञान। सातवां है, निम्नलिखित में कौन शुद्ध मनोविज्ञान है? तो यह हो जाएगा आपका शिक्षा मनोविज्ञान, सातवां का हो जाएगा पहला। आठवां है, विकासात्मक मनोविज्ञान को कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं बाल मनोविज्ञान, यहाँ हो जाएगा दूसरा। नौवां है, वाटसन ने मनोविज्ञान की विषय वस्तु के रूप में किसको माना है? तो ये माना है व्यवहार को, यहाँ हो जाएगा नौवां का पहला। दसवां है, मनोविज्ञान का लक्ष्य है, तो इसका लक्ष्य है संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं की व्याख्या करना है, व्यवहार की व्याख्या करना है, व्यवहार को नियंत्रित करना है, इसलिए इसका ऑप्शन चौथा हो जाएगा इनमें से सभी। ग्यारह नंबर है, प्रयोगात्मक विधि मनोविज्ञान की क्या है? तो पहली विधि है, ये हो जाएगा पहला। बारह नंबर क्वेश्चन है, सहसंबंध कितने प्रकार के होते हैं? तो सहसंबंध आपका बारह नंबर का हो जाएगा सहसंबंध आपका तीन प्रकार के होते हैं, तो ये हो जाएगा बारह का दूसरा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, व्यक्ति अध्ययन विधि को कहते हैं, तो ये विधि है आपका साक्षात्कार विधि, तो ये हो जाएगा चौथा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक विधि के संस्थापक कौन है, तो ये है वुंट, ये हो जाएगा आपका दूसरा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, गर्भाधान से लेकर वृद्धावस्था तक, वृद्धावस्था तक डॉट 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 मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है, तो किसका, विकासात्मक का, यहाँ हो जाएगा पहला। सोलह है, किस विधि में अनुभवकर्ता और प्रेक्षक की भूमिका एक ही व्यक्ति को अदा करनी पड़ती है, तो वो हो जाएगा अंतर्निरीक्षण विधि, मतलब अपने आप को ही जांचना, तो इसमें अनुभवकर्ता और प्रेक्षक दोनों एक ही व्यक्ति होगा, तो ये तीसरा हो जाएगा सोलह का। सत्रह है, मनोवैज्ञानिक परीक्षण का उद्देश्य होता है, तो मनोवैज्ञानिक का परीक्षण का उद्देश्य होता है किसी समूह की विशेषता का पता लगाना, यहाँ हो जाएगा चौथा। अठारह है, अंतर्निरीक्षण विधि का अर्थ है, तो इसका अर्थ है आपका अपने व्यवहार का निरीक्षण करना, तो यहाँ हो जाएगा तीसरा। उन्नीस नंबर है, आधुनिक मनोविज्ञान के पिता कौन है, तो ये है आपका विलियम वुंट, ये हो जाएगा दूसरा। बीस है, मनोवैज्ञानिक विधि की मुख्य विशेषता क्या है, तो इसकी विशेषता है इनमें से सभी, मतलब विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता तीनों है, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा चौथा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, सबसे छोटा प्राणी है, तो सबसे छोटा प्राणी है अमीबा, पहला हो जाएगा। बाईस है, मानव मस्तिष्क के कितने भाग हैं, तो मानव मस्तिष्क के तीन भाग हैं, यहाँ हो जाएगा दूसरा। तेईस है, निम्नलिखित में कौन पृष्ठ मस्तिष्क का भाग नहीं है, तो ये तेईस का हो जाएगा आपका बच्चों तीसरा, अग्र मस्तिष्क। पृष्ठ मतलब होता है पीछे का भाग, तो ये अग्र मस्तिष्क क्या होगा, आगे का मस्तिष्क, तो यहाँ हो जाएगा तीसरा। चौबीस है, शंख खंड के द्वारा कौन सी संवेदना होती है, तो वो होती है श्रवण संवेदना, तीसरा हो जाएगा। पच्चीस है, सुपुन्ना की लंबाई है, तो सुपुन्ना की लंबाई है आपका अट्ठारह इंच, यहाँ हो जाएगा दूसरा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, तंत्रिका तंत्र की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो सबसे छोटी इकाई है न्यूरॉन, पहला हो जाएगा। सत्ताईस है, निम्नलिखित में से किसे ग्राहक नहीं कहा जा सकता है? तो मांसपेशी को, ग्राहक मतलब ग्रहण करने वाला, तो मांसपेशी हो जाएगा। अट्ठाईस है, नालिका विहीन ग्रंथि का दूसरा नाम है, तो इसका दूसरा नाम है अंतःस्रावी ग्रंथि, यहाँ हो जाएगा दूसरा ऑप्शन सही है। उनतीस है, न्यूरॉन की संख्या सबसे अधिक किसमें होती है? तो उनतीस का हो जाएगा सबसे अधिक होती है मस्तिष्क में, यहाँ हो जाएगा पहला। तीस है, दुखद एवं अप्रिय अनुभव को हम भूलना चाहते हैं, यह कथन किसका है? तो यह फ्राइड का कथन है, पहला ऑप्शन सही है। इकतीस है, अनुवांशिकता संबंधित है, तो यह संबंधित है गुणसूत्र से या जीन से, तीसरा ऑप्शन सही है। बत्तीस है, जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया निम्न में से कौन है? तो ये है आपका विकास, पहला ऑप्शन सही है। तैंतीस है, नीचे दी गई अवस्थाओं में कौन गर्भस्थ शिशु के विकास की अवस्था नहीं है? तो तैंतीस का हो जाएगा यहाँ दूसरा, शैशव अवस्था। काहे कि गर्भस्थ शिशु मतलब जो गर्भ में, तो भ्रूणावस्था भी है, बीजावस्था भी है और गर्भस्थ शिशु काल भी है। तो ये शैश, यहाँ पूछ रहा कौन अवस्था नहीं है, तो यहाँ हो जाएगा दूसरा। चौंतीस है, किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने का शास्त्रीय अनुकूलन सिद्धांत में कुत्ता का प्रयोग किया? तो यहाँ हो जाएगा पेवलोव ने, पेवलोव ने, पहला ऑप्शन सही है। पैंतीस है, बचपनावस्था कितने वर्ष आयु को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दो सप्ताह से दो या अढ़ाई वर्ष, पहला ऑप्शन सही है। छत्तीस है, विकास का अर्थ है, तो विकास का अर्थ है बच्चों प्रगतिशील परिवर्तन, पहला। सैंतीस है, वृद्ध व्यक्तियों की समस्याओं का सर्वश्रेष्ठ समाधान क्या है? तो उसका समाधान है उसको परिवार में प्रतिष्ठित स्थान प्रदान करना, ये हो जाएगा तीसरा। अड़तीस है, निम्नांकित में कौन किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है? तो यहाँ अड़तीस का हो जाएगा आपका चौथा, एकांत प्रियता, ओ सॉरी, एकांत प्रियता, ये हो जाएगा चौथा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, बाल विकास की बीजावस्था एक आरंभिक अवस्था है जिसकी अवधि है, तो इसकी अवधि है गर्भाधारण से पंद्रह दिन, यहाँ पहला ऑप्शन इसका सही है। और लास्ट क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिक ब्रोका ने मस्तिष्क में डॉट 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 क्षेत्र की खोज की, तो वो की थी भाषा की, यहाँ हो जाएगा पहला ऑप्शन सही है। तो बच्चों कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप लोगों ने कितना स्कोर किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।